और अब फटाफट एक नजर आज की कुछ और बड़ी खबरों पर पीमोदी के कारेले में हाल ही में तेनाथ किये गए सचीव हसकर खलबे पीमो के सबसे अधिक वेतिंपाने वाले नों कर साखो गए हैं पीमो से जारी नए दस्तावेजों और एपसाइट के ये जानकारी मिली है खबर के मताबिक पीमो ने अपने सभी अधिकारियों और तरमचारियों की सैल्डी सरवजने कर दी है सूचना के अधिकार के नियम के तहट पीमो ने खुद की पहल पर ये खुलास्त किया है इसके मताबिक 1983 बैच के IAS अफसर भास कर खुलबे यहाँ सबसे ज्यादा वेतन पाने वाले अधिकारियों है उनकी सैल्डी दो लाख एक हजार चार्सों पचास लाख रुपए प्रति महीने है उन्हें पिछले सब्ता ही पधान मंत्री का सचीव गनाया गया है PMO में तीन सबसे बड़े अफसरों में PM के प्रधान सचीव निप्रेट मिश्रा, अतिरिक्ष प्रधान सचीव के मिश्रा और राश्टी सुरक्ष सलहकार अजीद हुपाल को एक लाख बासट हजार फांक सो रुपए महीने वेतन मेंता है इन सबों का वेतन समान है क्योंकि ये तीनों रेटायर सरकारी अधिकारी है उत्तर प्रधेश विधान सबा चुनावों में आगास के तौर पर राखुल गांधी और सोनिया गांधी के सखल चुनावी कारेक्रमों से उत्साहिद कॉंग्रेस ने अलान किया यूपी में वो किसी के साथ चुनावी गतबंधन नहीं करेगी इस बात का एलान यूपी में कॉंग्रेस की मुख्यमंत्री उमीदवार सीला दिक्षित ने लखनू में ट्रेस कॉन्फेंस किया सीला दिक्षित से जब नितिश कुमार की पार्टी जेडिव और बीस्पी से चुनावी गतबंधन के बारे में पूछा गया तो सीला दिक्षित ने साथ कहा कि किसी पार्टी से कोई गतबंधन नहीं होगा कॉंग्रेस अपने बूते खड़ी होगी और लड़ेगी सीला ने कहा कि पार्टी अपनों मीद्वारों के नाम का एलान भी जल्द करेगी लेकिन कब करेगी इसका फैसला पार्टी करेगी खुद के चनाव लड़ने पर सीला दिक्षित ने कहा कि ये फैसला वो खुद नहीं लेंगी बलकि पार्टी का आदेश का पालं करीडी विट्नमंत्री अरण ज्वेटली ने आज गोपहर में लोग सभा में JST सम्मिधान संस्को धन बिल चौचा के लिए पेस किया ज्येटली ने इस बिल को राज्यो सभा में पास कराने के लिए सभी पार्टियों का शुक्रियादा किया फित्त मंत्री ने कहा कि 2011 में लाएगा ज्येटली बिल में राज्यों के घाटे की भरपाई का प्रावधार नहीं था उन्होंने बताया निर्मान उत्पादन में लगे राज्यों को राज्योस्वग घाटे की चिंता थी ज्येटली ने कहा कि मजबूत लोक्तंत्रों के कारण ही इस बिल पर केंद्रों राज्यों की सहमती संभग हुई इस बिल पर प्रधान मंत्री मोधी श्रम को 6 बजे सदन में बोलेंगे ज्येस्टी को आर्थिक मोचे पर मोधी सरकार की सबसे बड़ी उपलब्दी बताया जा रहा है पूर्व बियस्पी नेता स्वामी प्रसाद मोर्या आज अमिच शाग की मौजूदीगी में भारतीय जर्नता पार्थी में शपत लेकर सामिल हो गए 22 जून को मायवती पर टिकट बेचने कारोप लगाते हुई मोर्या ने बियस्पी से इस्तिफा दे दिया था इस्तिफे के बाद मायवती ने मोर्या के आरोपों का जवाब देते उन्हें पार्थी से निश्कासित कर दिया था पिशले रेड महीने में UP BJP के प्रभारी ओम प्रकाश माथूर ने स्वामी प्रसाद मोर्या की दो बार BJP अध्यक्ष अमिच्छा से मुलाकात कराई थी मोर्या बीजेपी में आए इसका पूरा इताना बना ओमाथूर ने बना है ओमाथुर अच्छे से जानते हैं कि यूपी बीजेपी के अध्यक्स केशव प्रसाद मौर्या बिल्कुल नहीं चाते थे कि स्वामी प्रसाद मौर्या बीजेपी में सामिल हो आतंकी संगचन हिजबल मुझाहिदिन के चीफ सेयद सलाउदिन ने कहा कि कश्मीर के मुद्ध पर भारत पाकिस्तान में पर्मानू युद हो सकता है सलाओदिन ने भारत को ये धमकी कराची में जमात ए इसलामी मेताओं की कश्मीर मुद्धे पर हुई जोईंट न्यूस कॉंट्रिंस के दोरां दी केंद्रमंत रिवेंक एनाइडू ने सलाओदिन की धमकी पर कहा वो है कौन और उसे कश्मीर पर वोनने का हक इसने दिया उन्होंने कहा कि धमकी से कुछ नहीं होगा ऐसे लोग सिर्फ पब्लिसिटी के लिए इस तरह की बाते करते हैं हिजबुल चीफ ने कहा कि मैं भारत पाकिस्तान के भी चोटे यूद की भविश्यवानी भी कर सकता हूँ क्योंकि कश्मीरी किसी भी स्थिती में समझवाता करने के मूज में नहीं है जमुकश्मीर में जौरी तनाव को देखते हुए आज लगातार 31 दिन कई लाकों में कर्फियू और प्रतिबंद जारी है जिसके कारण जन्जीवन प्रभावित है पुल सूत्रों के मताबिक अनंतनाग, पुलगाम, शोपिया और पुलवामा में कर्फियू है जब कि श्विनगर, सुपोर, बारामुला, हनवाडा और कुपवाडा में प्रतिबंद जारी है यहाँ पिछले माँ भड की हिंसा के बाद से पहली बार जिला प्रसासन के कई वरिष्ट अधिकारियों ने कहा है कीवे मीडिया से बात करने के लिए अधिकरत नहीं है अलगाबादी और निश्विनगर में सिविल सेकेट्रिय और अन्य प्रसासनिक कारलेक तक लोगों से सड़क मार्क बाधित करने को कहा है सेक्षनिक संस्थान, कारुबारी प्रतिस्थान और सार्वजनिक परिवहन की पिछले एक माँ से अधिक समय से बंद है अलगाबादी नेताओं को एतियाद के तौर पर हिरासक में रखा गया है जमुकश्मीर के कुपाड़ा जिले में नियंतरन रेखा के पास आतंखियों और सीमा सुरक्षा बल के जवानों के बीच मुटभेट की खबर आई है बताया जा रहा है कि आज हुई इस मुटभेट में बी-स-फ के दो जवान फ़हिद हो गए है जबकि एक आतंखी को भीमार गिराया गया है खुपाड़ा के लिए अतिरिक्ट सुरक्षा बलो को रवाना कर दिया गया है हाला कि ये अब तक साफ नहीं हुआ है कि ये मुटभेर गूसपेट की कोशिश के दोरान हुई या फिर आतंखी इलाखे में पहले ही से मौड़ूद थे जानकारी मिली है कि जमू कश्मीर के खुपाड़ा जिले के माच्छिल सेक्टर में इंकाउंटर अब भी जारी है पाकिस्तानी खुवे एजंसी आईएस आई अंतराश्ट्रिय सीमा और लोसी के जरिये बड़े पैमाने पर गूसपेट कराने की कोशिश में है भारतिय सुरक्षर एजंसीयों ने आतंकियों के घूसपेट करने की आठ जगाओं और आतंकियों के मुवमेंट का पता लगाया है लश्कर कमांडर शहवाज उर्फर लतीफ अपने साथ-साथ आतंकियों के गूसपेट की कोशिश में है हिजबुल मजाहिदिन के आठ आतंकियों का ग्रुप उरी सेक्टर में गूसपेट की कोशिश में है जेश के पांच से छे आतंकियों का एक ग्रुप बिमला पोस्ट के नजदीग गूसपेट करने की कोशिश में है सुरक्षा एजिंसियों ने इसके साथ इलशकर जेश और हिजबुल के आतंकियों की बादशीत को इंडरसेट किया है कश्मीर में बड़े आतंकी हमले की प्लानिंग का फ्लासा इस इंडरसेट बादशीत से हुआ है इसने आतंकी कोड के जरिये बात करने सुनने रहे हैं पाकिस्तान के बड़ुचिस्तान ग्रांट के क्वेटा में एक सरकारी अस्पताल में धमाका हुआ है आज सबहा हुए इस बंधमाके में अब तक तरफपन लोगों के मारे जाने की खबर है वही बड़ुचिस्तान के मुख्यमंत्री ने हमले के लिए भारत को जिम्यदा ठेराया है पाकिस्तान के जियो टीवी के अनुसार बड़ुचिस्तान के मुख्यमंत्री सनाउललाव जहरी ने आज भारत पर आरूप लगाते हुए कहा कि क्वेटा हमले के पीछे भारती अफूफे एजनसी रॉप का हाथ है शुरुवादी जौनकारी के मताबिक एक आत्मगाती हमला बताया जा रहा है क्वेटा में एक वरिष्ट वकील की हत्या के बाद गुए इस ब्लास्ट में घायल होने वाले अधिकतर वकील ही बताय जा रहे है घायलों की संख्या तीज बताय जा रही है अब तक किसी भी आतन की संगठन ने इस हमले की जिन्मदारी में भी लिए इलाबाद के एक स्कूल में राश्ट्रगान गाने पर पाबंदी लगाने वाले स्कूल के प्रशासन ने कड़ी कारवाई की है फुलिस निदेश्डो का मुकदमा दर्ज का स्कूल प्रबंधक पुगिरफतार कर लिया है इससे पहले स्कूल की प्रिंसिपल सहित आठ टीचर्स ने स्कूल में राश्ट्रगान गाने की पाबंदी लगा देने पर इस्तिफा दे लिया था इस्तिफा देने वाले टीचर्स का कहना है कि राश्ट्रगान गान सम्हिधान की ओर से दिया गया मूल अधिकार है स्कूल प्रबंधन ने जब इसे गाने पर एकराज जताया तो उन सब को इस्तफा देने पर मजबूर होना पड़ा रशासन ने जाच कराई तो पता चला कि ये स्कूल बिना मानने तके ही चल रहा है रशासन ने स्कूल को सीड़ कर दिया है स्कूल प्रबंदन ने बताया कि राश्ट्रगान में भारत भागय विधाता के भारत शब्द से उन्हें एकराज है राश्ट्रगान से भारत शब्द नहीं हताया जाएगा तो वे स्कूल में राश्ट्रगान गाने नहीं देंगे बीजेपी के लिए मुस्लिम समुधाय के लोगों को अपने सास जोना हमेशा से ठेड़ी खीर साबित हुआ है लेकिन अब बीजेपी की नाजर अलपसंध्यक वोटों को लुभाने में लग गई है पार्टी में तक खुद को मुस्लिम और इसाई समुधाय को अपने साथ जोने की कवायत शुरू करने जा रहे है इसके लिए बीजेपी अलपसंध्यक सम्मेलन आयुजित करने जा रही है जिसमें खास्तोर पर मुस्लिम और इसाई समुधाय के युवाओं के विचारों उनकी समस्या सरकार की मीतियों पर उनकी राय लेगी इन युवाओं के सामने आने वाली समस्याओं को कैसे दूर किया जाए इसी एजेंडा पर वीजेपी काम करेगी यही नहीं बीजेपी इन युवाओं फीर राइगी लेगी इस अमेलन को बीजेपी अगस्त के अंतिम सप्ता में आयोजिट करेगी भारतिय रुजर्व बैंक के एक नए गवरनर को लेकर ताजात कलिसाम में आई है शुकरवार को रिजर्व बैंक के पूर्व दीत्री गवरनर सुबीर गोकर्ण ने गवरनर रघुराम राजिन से मुलाकात की थी इसी हफते गोकर्ण ने आर्थिक मामलों के सचीफ शक्तिकांत दास से भी मुलाकात की थी सूत्रों के मुताबिक के इंद सरकान ने अब तक ये साफ नहीं किया है कि वे नए गवरनर के नाम का एलान कब करेगी हाला कि ऐसी संभावना जोताई जा रही है कि इस अफते के अंध तक नए गवरनर के नाम की घोशना हो जाएगी पहले आरबी आई के गवरनर के पाद के लिए जिन लोगों के नाम की चर्चा थी उन्हें मुख्या आर्थिक सलाकार अर्विंद सुब्रमानियम, विश्व बैंक के पूरों मुख्या अर्थिशास्त्री कोशिक बसू, नीती आयोग के उपाध्यक्ष अर्विंद पनगड अर्विया, आर्विया के पूर्वधीप्टी गवरनर राकेश मोहन और भारतिय स्टेट बैंक के चेन्मेन अरुंदती भचाच्च्वारे का नाम शामिल था इस न्यूस बुलिटन में फिल हाल इतना ही, ताज़त अरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रही मेटो टीवी से, नमस्कार